Hello friend, welcome to back my new blog. Friend, जैसा कि मैं आप सबको बताऊं कि मैं एक किसान परिवार से हूं, तो देखिए हम लोग आए हैं खेत में और ये mooli उखाड़ेंगे। mooli और हरा पत्ता वाला प्याज और palak सबकी वीडियो मैं आपको दिखाऊंगी। तो देखिए मैं mooli को उखाड़ रही हूँ और ऐसे उखाड़ उखाड़ के एक एक mooli में कितना सारा mooli उखाड़ रही हूँ ये भी दिखाऊंगी मैं अब आपको। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही mooli की खेती होती है। तो देखिए mooli इतना सारा हम इकट्ठा कर लिए हैं। अब इसको हम लोग पत्ते जो ख़राब वाले हैं उसको निकालेंगे और अच्छे से सब सफाई करेंगे इसकी। तो जो आप लोग फ्रेश फ्रेश ताज़ी ताज़ी mooli बाज़ार में देखते हैं, तो ऐसे मेहनत करके एक एक mooli को साफ़ करके एक एक mooli के ख़राब पत्ते को निकाल कर हम लोग इतना मेहनत करके फिर मार्केट में जाता है। फ्रेंड्स, बहुत मेहनत करते हैं किसान लोग, तब जाके ये मार्केट में हरी हरी ताज़ी ताज़ी सब्ज़ी देखने को मिलता है। जैसे कि मैं इतने धूप में बैठ के एक एक mooli को देखिए कैसे साफ़ कर रही हूँ। मैं सारा कुछ आपको इस वीडियो में दिखाऊंगी, बने रहिए वीडियो में। फ्रेंड्स देखिए ये हरा प्याज है, इसको हम लोग उखाड़ेंगे। उखाड़ने के बाद से ले जाएंगे, इसको काटेंगे। काटने के बाद से सब अच्छे से साफ़ करके एक एक पत्ते को साफ़ करके पत्ते में एक एक देखिए इसमें पीला पीला पत्ता दिख रहा है, उसको हम लोग निकालते हैं। इतना मेहनत करके तब जाके ये हरा पत्ता मार्केट में जाता है। फ्रेंड्स देखिए मैं प्याज के जड़ को काट ली हूँ और ख़राब छिलके को निकाल रही हूँ और पीले पीले पत्ते को भी निकाल के फेंक रही हूँ। मैं सब साफ़ करके एक जगह पर रख रही हूँ। ये मेरी मम्मी है, ये 500 ग्राम का एक बंडल बना रही हैं। एक एक बंडल बनाएंगी और फिर सबको धुल के इकट्ठा करके देंगी। मेरा भाई ले जाएगा मार्केट में बेचने शाम को। अभी दोपहर का ये टाइम है। फ्रेंड्स, जैसे हम लोग प्याज का आधा आधा किलो का बंडल बनाया है, वैसे palak का भी आधा आधा किलो का बंडल बनाएंगे और फिर इसको भी धुल के सही से करके फिर देंगे अपने भाई को, ले जाएगा मार्केट। फ्रेंड, मैं पिछले वीडियो में प्याज की ही वीडियो दिखाई थी। इस वीडियो में मैं आपको प्याज, palak, mooli दिखाई हूँ। आगे और भी ऐसे ताज़े ताज़े फ्रेश फ्रेश सब्जियों की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे कि मेरे नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही होता है mooli, प्याज और palak की खेती। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।